Congress पार्टी एक ऐसी कंफ्यूज पार्टी है जो कभी भी किसी को सही स्टेटमेंट दे ही नहीं सकती। एक तरफ हल्ला बोलती है कि ऑक्सीजन की कमी से लोग मर रहे हैं, दूसरा ऑक्सीजन के सिलेंडर अपने घरों में छुपा के इनके विधायक रखते हैं। तो आप खुद सोचिए ये कितने गैर जिम्मेदाराना लोग हैं, इनको शर्म आनी चाहिए, ये गिद्धों से भी बदतर हैं। और Rahul Gandhi जी क्या हैं, और जो मीडिया चैनल इन्हें दिखाते हैं ऐसी चीज़ें कि एक हफ्ता पहले दिखा रहे हैं कि Rahul Gandhi की डिमांड है कि पूरे देश में लॉकडाउन किया जाए, वही चैनल आज दिखा रहे हैं कि Rahul Gandhi की डिमांड है कि प्रधानमंत्री लॉकडाउन क्यों करना चाह रहे हैं। तो आप बताइए ये कैसे नेता हैं? ये सारी मीडिया जो है ना इस वक्त समझ नहीं आ रहा, विपक्ष के हाथों बिक गई है, विपक्ष ने उनको खूब पैसा दिया है, ऐसे तथाकथित चैनल है। आम आदमी पार्टी ने सिर्फ उनकी सांसें छीनी हैं और आज अगर केंद्र सरकार दे रही है तो भी ये लोग सही काम नहीं कर रहे।
एक तरफ से Congress के तमाम नेताओं की तरफ से ऑक्सीजन को लेकर सवाल उठाया जाता है केंद्र सरकार को लेकर, और अब Congress के ही नेता BIJENDRA MAVI के घर से Oxygen Cylinders का जखीरा मिला है। खुद ये कालाबाजारी कर रहे हैं Congress के जो नेता हैं। अब
इससे पता लग जाता है कि Congress की करनी और कथनी में कितना फ़र्क है। ये लोग शो हल्ला बोल मचा देते हैं कि ऑक्सीजन नहीं दे रही, केंद्र सरकार कर क्या रही है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, जबकि डीआरडीओ ने अभी आ, दिल्ली में दो हॉस्पिटल्स में इतने बड़े-बड़े प्लांट लगाए हैं मात्र छः-छः दिन में। एक लगाया है लेडी हार्डिंग में और दूसरा लगाया है एम्स में, और भी तैयारी है। 550 डीआरडीओ का टारगेट है पीएम केयर फंड से 550 जो हैं ऑक्सीजन के प्लांट्स पूरे देश भर में लगाए जाएंगे, कहीं पक्षपात नहीं किया जाएगा, चाहे वो भाजपा शासित राज्य हों चाहे ना हो, लेकिन पीएम केयर फंड से हर राज्य में 5-5 8-8 जो हैं वो ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे। ये भाजपा काम कर रहा है जो जनता को दिख रहा है, लेकिन जो ये काला बाजारी कर रहे थे, मैं आए दिन लोगों को बोलती थी कि ऐसे काला बाजारों को, ये तो गिद्धों से भी बदतर लोग हैं। जो गिद्ध तो होता है अपना पेट भरने के लिए किसी की लाश का मांस खाता है ताकि उसका पेट भरे, लेकिन ये मरने के बाद वो भी जिंदा इंसानों का वो भी मांस नहीं खाता। यहाँ तो जिंदा लोगों के मांस जो है वो Congress पार्टी खा रही है। एक तरफ हल्ला बोलती है कि ऑक्सीजन की कमी से लोग मर रहे हैं, दूसरा ऑक्सीजन के सिलेंडर अपने घरों में छुपा के इनके विधायक रखते हैं। तो आप खुद सोचिए ये कितने गैर जिम्मेदाराना लोग हैं, इनको शर्म आनी चाहिए, ये गिद्धों से भी बदतर हैं। यही जैसे मुझे लगता है कि आज शायद Congress के ही कार्यकर्ता हैं जिन्होंने रेमडेसिविर पे भी कालाबाजारी कर रखी, हो सकता है अपने घरों में ले जा ले जाके ये सारी विपक्ष पार्टियां इस वक्त वो एक इसलिए हो रखी हैं कि सरकार को बदनाम कर सकें, और वो मोदी जी को बदनाम करने के लिए किसी हद तक भी गिर सकते हैं। वो इस हद तक भी गिर सकते हैं कि आम जनता अगर उससे मर रही है, ऑक्सीजन की कमी से मर रही है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अपने कमरे में अपने घरों में उसकी जमाखोरी कर रहे हैं। अगर लोग दवाइयों से मर रहे हैं तो आज जो लोग कालाबाजारी से पकड़े जा रहे हैं कोई बड़ी बात नहीं है, ये Congress के कार्यकर्ता हो, ये समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हो, ये बसपा के कार्यकर्ता हो या टीएमसी के कार्यकर्ता हो, क्योंकि इन लोगों को सिर्फ मोदी जी को गालियां देनी है, मोदी जी को गालियां और उनको नीचा दिखाने के लिए आम लोग, आम जनता अगर मरती भी है तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। जिसका जीता जा, जागता उदाहरण आपने देख ही लिया है कि जो इनका विधायक है Congress पार्टी का, उसके घर से कितने सारे ऑक्सीजन के सिलेंडर पकड़े गए हैं। और भी मुझे लगता है अगर इनके विधायकों की जानकारी या वहाँ पर छापे मारे जाएँ तो रेमडेसिविर के इंजेक्शन्स भी पाए जाएंगे और बहुत सारी दवाइयाँ, मास्क, सैनिटाइजर्स, ये सब उन्हीं के यहाँ से मिलेंगे।
मैम, जिस तरीके से Congress का ये विधायक है कालाबाजारी कर रहा था और एक एक सिलेंडर को सत्तर सत्तर हज़ार, चालीस चालीस हज़ार में बेचा जा रहा था, तो इसको लेकर Rahul Gandhi यह सवाल नहीं उठाएंगे? वैसे तो अगर उत्तर प्रदेश में इस तरीके की घटना देखने को मिलती है तो पूरी की पूरी Congress हावी हो जाती है twitter पर इन सारी चीज़ों को लेकर।
Congress में तो Congress की जुबान ही जुबान नहीं लगती है। अभी एक हफ्ता पहले आ, Congress के जो एक्स जिसे कहते हैं अध्यक्ष Rahul Gandhi जी, वो अपने स्टेटमेंट दे रहे थे, लॉकडाउन क्यों नहीं लगा रहे, पूरे देश में लॉकडाउन होना चाहिए, लॉकडाउन नहीं है, शर्म आनी चाहिए प्रधानमंत्री जी को जो इस वक्त लॉकडाउन नहीं लगा रहे। ये स्टेटमेंट थी एक हफ्ता पहले Rahul Gandhi जी की, किसी भी ट्वीट में देख लीजिए, किसी भी चैनल पे देख लीजिए। और वही चैनल, बेहुदा चैनल जो ऐसी ट्वीट एक हफ्ते पहले दिखाते हैं, एक हफ्ते बाद वही चैनल दिखा रहे होते हैं कि Rahul Gandhi जी कल से लारा लगा के, उन्होंने लारा लप्पा सा लगा रखा है कि प्रधानमंत्री को शर्म नहीं आती, वो देश को लॉकडाउन की तरफ धकेल रहे हैं। मतलब Rahul Gandhi जी क्या है, और जो मीडिया चैनल इन्हें दिखाते हैं ऐसी चीज़ें कि एक हफ्ता पहले दिखा रहे हैं कि Rahul Gandhi की डिमांड है कि पूरे देश में लॉकडाउन किया जाए, वही चैनल आज दिखा रहे हैं कि Rahul Gandhi की डिमांड है कि प्रधानमंत्री लॉकडाउन क्यों करना चाह रहे हैं। तो आप बताइए ये कैसे नेता हैं, ये नेता ही कैसे हैं, ये मीडिया ही कैसी है। आप किसी भी चैनल को खोल के देख लीजिए, भाजपा शासित राज्यों को ऐसे दिखा रहे हैं। देखिए सबसे ज़्यादा केसेस मैं मानती हूँ Maharashtra में और दिल्ली में है, इसको तो दिखाना पड़ ही रहा है। छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा थे लेकिन अब दिखाना बंद कर दिया। बाकी राज्यों में Lucknow में भी ज़्यादा थे लेकिन अब धीरे धीरे केसेस Lucknow में कम होना शुरू हो गए हैं, वहाँ ऑक्सीजन भी आ गई है, दवाइयाँ भी दी जा रही हैं, लेकिन अभी तक किसी भी चैनल ने ये दिखाना नहीं शुरू किया कि नहीं जी अब वहाँ पर ऑक्सीजन भी लग गई है, अब वहाँ दवाइयाँ भी दी जा रही हैं। किसी चैनल ने ये नहीं दिखाया कि दिल्ली में केंद्र सरकार के हस्तक्षेप के बाद 750 मैट्रिक टन ऑक्सीजन दिल्ली में पहुँच गई है, दो प्लांट केंद्र सरकार की तरफ से पीएम केयर फंड की तरफ से लगा दिए गए हैं। ये सारा, ये सारी मीडिया जो है ना इस वक्त समझ नहीं आ रहा, विपक्ष के हाथों बिक गई है, विपक्ष ने उनको खूब पैसा दिया है। ऐसे तथाकथित चैनल हैं जो बार बार ये दिखाते हैं Rahul Gandhi डिमांड कर रहे थे एक हफ्ता पहले कि लॉकडाउन पूरे देश में होना चाहिए, आज एक हफ्ते बाद Rahul Gandhi डिमांड कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी को शर्म नहीं आ रही कि वो लॉकडाउन की तरफ क्यों धकेल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने तो कहा ही नहीं, प्रधानमंत्री जी ने हर राज्य के मुख्यमंत्री को कहा है कि अगर आपके केसेस आपके राज्य में ज़्यादा होते हैं तो आपको पूरा हक है कि आप लॉकडाउन बढ़ा सकते हो, लेकिन प्रधानमंत्री जी की तरफ से कोई इम्पोज नहीं किया जा रहा कि हम ही लॉकडाउन करें। लेकिन अगर सिचुएशन खराब होती है तो मुझे लगता है लॉकडाउन करना भी कोई बुरी बात नहीं है। तो Rahul Gandhi ये तो बता दें वो लॉकडाउन चाहते हैं या वो लॉकडाउन नहीं चाहते। एक हफ्ते तक पहले तक वो लॉकडाउन चाहते थे पूरे देश में लगे, अब एक हफ्ते बाद वो चाहते हैं कि लॉकडाउन नहीं लगे। तो ये पहले तो वो खुद डिसाइड कर लें। Congress पार्टी एक ऐसी कंफ्यूज पार्टी है जो कभी भी किसी को सही स्टेटमेंट दे ही नहीं सकती।
मैम, अगर हम दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में अभी कोविड के हालात काफ़ी ज़्यादा बिगड़े हुए हैं और उसको लेकर अरविंद केजरीवाल ने अभी तक तो कोई सुविधा क्यों नहीं करी लोगों के लिए?
देखिए, अरविंद केजरीवाल ने दो ढाई हफ्ते पहले जब केसेस बहुत बिगड़ना शुरू हो गए थे तो हाथ खड़े कर दिए थे, हम कुछ नहीं कर सकते। एक प्लांट उन्होंने दिल्ली में नहीं लगाया, उन्होंने केंद्र के पास हाथ जोड़ के बस जाके केंद्र को आ, सुप्रीम कोर्ट में जाके दा, दाखिल कर दिया कि भाई हमें केंद्र से इतनी मदद चाहिए, इतने मैट्रिक टन वो आ, ऑक्सीजन चाहिए। केंद्र को भी दो बार आ, अगर सुप्रीम कोर्ट ने डांटा, फटकारा, लोगों ने बड़ा आ, मीडिया ने ये दिखाया, तो भी मैं ये पूछना चाहूँगी कि हर राज्य के जो मुख्यमंत्री चुने जाते हैं वो क्या सिर्फ हाथ पे हाथ धर के बैठने के लिए चुने जाते हैं? वो इसलिए चुने जाते हैं, मैं सुप्रीम कोर्ट से भी पूछ रही हूँ, क्या वो इसलिए चुने जाते हैं कि ऐन मौके पे जब बुरी हालत होगी तो हम केंद्र को ब्लेम करेंगे कि हमारी मदद करो, उससे पहले हम एक पैसा अपनी जेब से नहीं लगाएंगे कि एक सत्तर सत्तर लाख के प्लांट लगाने में बहुत पैसा लगता है, सत्तर सत्तर लाख में ही ऑक्सीजन के प्लांट लग जाते हैं। क्या दिल्ली सरकार इतनी गरीब हो गई थी कि चार प्लांट भी नहीं दिल्ली में लगा सकी? आज भी देखिए जब सात सौ पचास मैट्रिक टन केंद्र ने यहाँ ऑक्सीजन भेजी है तो उसके उनके पास कंटेनर नहीं है इतने रखने के लिए, तो आप इतनी डिमांड ही क्यों कर रहे हो जब आपके पास ऑक्सीजन उतनी रखने के लिए इंतज़ाम ही नहीं है, औजार ही नहीं है, तो आपने केंद्र से इतनी मदद क्यों मांगी थी? और केंद्र ने मदद भी कर दी, मतलब अब केंद्र इनको औजार भी दे, इनको मतलब स्टोर करने के लिए टैंकर्स भी केंद्र सरकार ही दे। कैसी मतलब दिल्ली वाले तो देख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी ने सिर्फ उनकी सांसें छीनी हैं और आज अगर केंद्र सरकार दे रही है तो भी ये लोग सही काम नहीं कर रहे। ऑक्सीजन पड़ी है उसको स्टोर ही नहीं कर पा रहे क्योंकि उतना इनके पास औजार ही नहीं है, उपकरण ही नहीं है जहाँ स्टोर करके रखें। तो दिल्ली की जनता देख रही है कि इन्होंने बहुत बुरा हाल कर रखा है। मुझे नहीं लगता कि अब केजरीवाल जी को दोबारा दिल्ली की जनता माफ़ करे और दोबारा से ये जीत भी पाए।
मैम, दिल्ली की जनता की आपने बात की और लोगों की तरफ से ये भी सवाल उठ रहा है कि एक सरकार ऐसी है, यानी कि एक पार्टी ऐसी है जिसके खुद के विधायक सिलेंडरों की, ऑक्सीजन की कालाबाजारी कर रहे हैं, और अगर हम दूसरी पार्टी यानी कि आम आदमी पार्टी की बात करें तो इसमें कुछ नेता ऐसे हैं जो केजरीवाल ही ऐसे हैं जो सिर्फ अपनी पार्टी के लिए व्यवस्था कर कर रख रहे हैं, अपने नेताओं के लिए फाइव स्टार होटल्स में रूम बुक करा रहे हैं। ये क्यों? क्या जनता की फिक्र नहीं है ना Congress को ना आम आदमी पार्टी को? ऐसा क्यों है आजकल?
बिल्कुल यही प्रॉब्लम है कि लोग केंद्र सरकार से, मोदी जी से इतनी नफरत करते हैं कि उस नफरत में उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जनता भाड़ में जाए। सिर्फ हमारे समर्थक केजरीवाल भी इस वक्त सिर्फ आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता जो है उनकी मदद करने में लगे हुए हैं, उनको ऑक्सीजन पहुंचाने में लगे हुए हैं। लेकिन एक भाजपा है और Congress भी यही कर रही है। Congress तो अपने पास ही छुपा छुपा के स्टोर करके रख रही है सिलेंडर्स को कि जब जरूरत होगी तो हम अपने कार्यकर्ताओं को दे देंगे। लेकिन भाजपा ऐसी है जो ये नहीं देख रही, कोई भेदभाव नहीं कर रही, चाहे वो Congress का समर्थक हो, हम लोगों के पास इतने सारे आते हैं लिखे हुए कि मैडम इतना हमारे को प्लाज्मा चाहिए या इतनी हमें ऑक्सीजन के सिलेंडर चाहिए। हम लोग नहीं पूछते कि आप कौन से कार्यकर्ता हो, कहाँ के हो, क्या है क्या नहीं, जो हमको कभी गालियाँ भी देते होंगे, फिर भी हम लोगों उन लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर पहुँचा रहे हैं, हम उन लोगों के घर खाना पहुँचा रहे हैं। ये होते हैं कार्यकर्ता। मुझे लगता है कि भाजपा से सीख लेनी चाहिए बाकी पार्टियों को।
मैम, अगर हम Congress की बात करें, अगर उत्तर प्रदेश में कुछ भी चीज़ हो जाती है तो इन्हीं के नेता तमाम तरीके की बातें करते हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath से सवाल पूछे जाते हैं। अब इसी तरीके की घटना और काफ़ी ज़्यादा बदतर चीज़ें हो रही हैं west bengal में, उसको लेकर Congress की तरफ से सवाल नहीं उठाए जाते, इन्हीं की पार्टी की तरफ से करप्शन किए जाते हैं, उसको लेकर ये सवाल नहीं उठाते। आखिरकार क्यों अपनी गलतियों को छुपाना चाहते हैं?
ये अपनी नहीं, ये विपक्ष पार्टियों की गलतियों को भी छुपाना चाहते हैं, क्योंकि सारी विपक्ष पार्टियां इस वक्त एक हो रखी हैं। bengal में सीधा साधा Election लड़ा गया है, भाजपा वर्सेस विपक्ष, भाजपा अकेली थी, बाकी सारी पार्टियां टीएमसी के साथ थीं। तो ये जनता को बात समझ आनी चाहिए और धीरे-धीरे जनता को ये बात समझ भी आ रही है। जिन लोगों ने भी, जिस जनता ने भी वहाँ पर टीएमसी को वोट दिए, आज वो अंदर ही अंदर अपने आप को कोस रही होंगी क्या हमने ऐसा खूनी राज देखने के लिए वोट दिया था ममता दीदी को, कि जैसे ही उनके वोट से ममता दीदी जीती उसके अगले दिन से ही भाजपा के कार्यकर्ताओं पे तो कहर टूट पड़ा। लड़कियों की इज्जतें लूटी जा रही हैं, सिर्फ एक लड़की नहीं, ये, ये तो अभी एक का ना, कई लड़कियों की इज्जतें लूटी जा रही हैं, कुछ सामने ही नहीं आ रही डर के मारे, उसके ताकि हमारी जान तो बची रहे। कुछ को मार दिया गया है, बाकी लोगों को लटकाया पेड़ से जा रहा है। तो ये खूनी होली जो है ये टीएमसी के जीतने के बाद से वहाँ चल रही है और इसके पीछे Congress का भी हाथ है, विपक्ष के तमाम पार्टियों का, जो वहाँ सीपीआईएम वो भी ममता के साथ है। तो Mamata Banarjee के साथ इस वक्त सब थे, भाजपा अकेली थी। तो भाजपा ने फिर भी बहुत अच्छा काम किया और आज भाजपा हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठी। हम अपने कार्यकर्ताओं को मरने नहीं देंगे, जनता को वहाँ अपनी चिंता है, अपनी फिक्र है, इसीलिए वो बाहर निकल के आई है। बिना कोविड के डर के भी शुभेंदु अधिकारी के राज्य जहाँ से शुभेंदु जीते हैं वहाँ के लोग बाहर नंदीग्राम के आए हैं कि कल को हमारे घरों में घुस घुस के टीएमसी के नेता तो हमें मार देंगे, हम क्या करेंगे। तो मुझे लगता है कि वहाँ के उपराज्यपाल को शक्तियाँ दे देनी चाहिए, तमाम शक्तियाँ, और या राष्ट्रपति शासन वहाँ लगा देना चाहिए। और ये खूनी जो खेल है, जो अभी तक ममता दीदी अभी उसी, उसी में है कि खेला ही खेल रही हैं, उस खेल को ख़त्म कर देना।